आप सबका SJD College की स्वाशिक चित्रकला प्रतियोगिता में तहे दिल से स्वागत है आज किस प्रतियोगिता में भाग ले रहे युवा कलाकार बेहत ही भागेशाली है क्योंकि उनकी प्रतियोगिता का आंकलन करने के लिए हमारे बीच में है मशूर कलाकार Mr. Rudra Pumad इस खास प्रतियोगिता में हर एक पेंटर को पेंटिंग बनाने के लिए सिर्फ दो मिनट मिलेंगे और पेंटिंग इस बारे में होगी इसका फैसला ये पर्चियां तै करेंगी तो आएए बढ़ते हैं अपने प्रतियोगिता की और तो आएए पार्टिसिपेंट्स एक एक करके अपनी पर्चियां हुठाएं बेड़ा ये तकान सा हो रहा है मैं गर जा रहा हूँ हम शाम को गर पर बिलते हैं ठेक है पापा देहान से जा चिंता मर कर बेड़ा टेक कैस तंबाल के लिए तो बस हमारे आखरी प्रतियोगी के आते ही ये कॉंपिटिशन शुरू कर दिया जाएगा तो मिस्टर आकाश आप जहां कहीं पे भी हैं प्लीज स्टेज पर आजाएं मिस्टर आकाश ये कोन है एक्सक्यूज मी देखे अगर आप बिना पर्चे उठाए अपनी पेंटिंग शुरू करेंगे तो आपको डिस्कॉलिफाइ कर दिया जाएगा कर दिया जाएगा इसका आइडी चेक कहीए आपने आपने इंशन मकलिजे हम इसे डिस्कॉलिफाइ कर देंगेंगे सर्टिस्कॉलिफाइ की बात यह था कॉन पता करो कॉन है यह आदमी कि जी सर् रुद्रजी रुद्रजी आप तहां जा रहे प्रीज सुने तो मधी ब़ड़ो अरे, कहां चाला गया अभी तो यहीं था? यहां रोखारा? Sir? Sir? हां हां आरा हम stage- नई सरा, stage पर नहीं सर। वहां, दूसरे कॉरिडि़ों में बहुत बड़ा हाथसा होगया बहां थीध। के रहां जल्दी आयों, प्रूंस साइब दीजिए, एक मिनिट रहां। सबस्क्राइब अपको रुटरजीव नम्हाला पर पापा कुछ पापा कुछ अजिस ने भी एक आप जोड़ो गाले सिर्ड आपका प्चा फोन बज़ रहे सह क्याँ क्या लगेगा फोन हमाँ कांगरेचलेशन दूगा अरे थैंक्यो थैंक्यो कैसे हो? ठीकन आप पाठी हैं जो कि जिए तरह एक इंपोर्टन कॉल हाँ, बी कमपटेबल बाई यह पकड़ो हाँ अरे बबा कितनी कोशिश करोगा यह बस भी करो जब तक यह रूद्रा फोर्ण नहीं उठाता मैं उसे कॉल करते ही रहूँगा किसी काम में बिजी होगा ना? यह हमेशा सानाठा के यार इसका जब भी हम लोग मिलने का प्लान करते हैं या तो यह कई फज जाता है या तो कोई काम निकल आता यह बना फोर्ण क्यों नहीं उठाता? सुबे से 25 कॉल कर चको उसे ओहो, रिलाक्स, रिलाक्स मैं जानती हूँ, तुम कितने उच्चुक हो कि हम तीनों एक साथ में इतनी दिनों के बाद में मिल रहे थे ओहट डू यू मीन बाई मिल रहे थे मिल रहे, मड़ाम, मिल रहे बस एक कॉल लगने दो फिर देप वो आप ही जाएगा ना, फिर भी मैं नहीं मिल पाऊंगी क्यो? कल सुबे पुना निकलना है ना, कॉन्फरेंस के लिए क्या है ना, सुहाना, शायद किसमत को मन्जूर नहीं कि सुहाना, अभीवान और पुरूद्र एक साथ मिलें तुम दिल छोटा मत करो जैसे ही मैं पुना से आऊंगी ना, हम दोनों मिलके है ना, उसके घर में धमग जाएगे ठीक है? धमग जाएगे हाँ नाइस, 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 नाइस करें ले लेगे नाइस नाइस हुआ नाइस नाइस बहुत weakest रस हैंक के आक ट्र kmoo कियरी हुआ हलो हाँ अ excitement क्यांक अज़ेगे किनी सुनुरब पैकिंग कमाल है किसे ने नाम भी नहीं लिखा? खोल के देखती हूँ जूरी बॉक्स माइ गॉड़ इतनी खुबसुरा सोने की चैन तो मैंने कभी नहीं देखी है क्या वाद है दानिया? बहुत च्छे कर रही हो, कुश लग रही हो विवान देखू, कितनी कीम्ती चैन है क्शिआ धिख तो किसने दिया ये गप तुमें? इसने दिया? विवान यह यहां रखा था इसपे नाम नही लिखा हुआ है अरे नाम दिये तो तुम उठा लोगी? अब.. यहां पे दो तुम चीलला क्यो रहे हो? लाआ मुचे दो विवान, तुम्हारा खराब है तान्या, कोई कुछ भी देगा? उर तू उतालोगे? ठेबल पर रखा था में क्या? ठेबल पर रखा था? ठेबल पर रखा था.. विवान! विवान, सुरो तू मेरी बाद! औरो प्रेवाँ चाहिए, कर दो. हटेवाँ? रुदरा, प्लीस दो यहां पर आया. मुझे तुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है. मेरे पापा इस दुनिया में नहीं रहे जा किसी ने उनके जाल ले सॉरी, सॉरी यर अच्छा मुझे बता तू इस वक्त कहां पर रहे ठेर लाओ दी तू अच्छा ठीक है तू वही पर रूख मैं आता हूँ एक पंद्रा मिनिट में पहुंचता हूँ ओके अजे विवान बेटा इस पार्टी चोड़के तू कहा जा रहे हूँ विवान बेटा जवाब तो दो विवान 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 आता हुआ जो प्रफेशनल पाइंटर से इसमाल करते है देखो इस वे उग्लिये की निशान एके यहाँ आडिटोरियम से कोई बाहर तो नहीं किया है ना नहीं सिर खुन कॉल्डोर में हुआ है यह किसी अंदर माले कभी हाथ हो सकता है हम मैं से कोई ऐसा क्यूं करेगा कोई भी वज़ा हो सकती है जा सर इस पर फिंगरप्रिंट्स आदे है गुड़ एड़ी एक एक उंगलों के निशान लो और इस फिंगरप्रिंट से मैच करके देखो किसी को मत छोड़ना नहीं छोड़ूँगा ऐसे माहूल में मैं खुद की भी नि सुनता अपनी भी उंगलियों के निशान ले लेता हूँ इस खून के साथ कुछ लेना देना है या नहीं कौन आते है कोई आदमी कॉंपेटिशन के बीच में घुश के पेंटिंग करने लगा सर हमें भी हैरा ने ऐसे ही हुई थी जैसे बिलकुल अभी आपको हो रही है आप लोगोंने उसका चेहरा तो देखा होगा ना कौन था हूँ नहीं माडम उसने हुडवाला जैकेट पैंट रखा था और अपना चेहरा भी चिपा के रखा था सर हम कुछ समझ पाए उससे पहले तो वो पेंटिंग बना कर भाग भी गया ज़र दिखाये कौन से पैंटिंग बनाई उसने आए यह सर प्लीज यह है वो पेंटिंग यह तो आख है ना सुनेरे रंग की आख पताने उसे यह पेंटिंग बनाने की क्या सूजी क्योंकि हमारी पर्चियों में कहें भी सुनरी आख का कोई टॉपिक नहीं था ज़र वो इस पैंटिंग के ज़रे कुछ कहना चाहता था सर उसने यह पैंटिंग जुन करने से पहले बनाई होगी अब आद में मुशर रुद्रा जब आदमी यह पैंटिंग बना रहा था तभी आपके पापा आपके साथ थे या जा चुके थे सर निकल गया और उस आदमी ने यह पैंटिंग किती तिर में बनाई थी एक देड़ मिनिट में बना दी होगी पैंटिंग बना के तुरंट वो यहां से बाहर भाग गया जी सर अचा जब वो आदमी यह पैंटिंग बना रहा था उससे किती देर पहले आपके पापा यहां से निकल गए थे सर दो मिनिट पहले दो मिनिट पहले तब वो आदमी यहां से जल्दी से बाहर गया और कॉरिडर में जाके उसने खून कर दी पर सर, दो मिनिट में तो इनके पापा को कॉरिडोर को क्रॉस कर लेना चाहिए था सर कहीं ऐसा तो नहीं कि इनके पापा का खूण कहीं और किया गया हो और उनकी लाश को कॉरिडोर में रखती गई हो नहीं, जिर्म तो इस कॉरिडोर में हुआ है सर, उनकी उमर हो गई था और उनके घुटनों में प्रॉब्लम थी, वो तेज नहीं चल सकते था यह भी तो हो सकता है कि उस आदमे के साथ उसका कोई पार्टनर था एक यहां पर पेंटिंग बना रहा था और दूसरे ने जुन को अंजाम दे दिया हां? और सर, वो आपनी इस पेंटिंग के जरीए कहना क्या चाता था Mr. Rudra, आपके समझ में कुछ आता ही है? सुनहरी आँक, यह क्या है? वो अंदाजा है? यह नहीं Rudra Rudra, यह क्या हो गया यार? आप यह यह पेरा कॉलेज का फ्रेंड है वेवान Sir, सभी लोगों के अंगलियों के नेशान ले लिये अब बस अंदर वाले ही बचे ठीक है अब आप लोग भी प्लीज कॉपट किजी हमारे साथ लेकिन सर मैं प्लीज हाथ रखिये हाथ रखिये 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 Kudra जी आप दे रिवान लेकिन मैं तो अभी अभी आया हूना तो कोई नहीं हाथ रख दो कुछ नहीं रखिये ठीक है प्रेडिक श्रिया सारे पेंटिक सो जब्त कर लो सर वो वाली पेंटिंग बहुत अच्छी है सर मैं इसे घर लेके जाओ प्रेडि ये सबूत है पेंटिंग नहीं इसे एविडेंस बैग मिटा लो अलो अलो क्या क्या हुआ पापा तानिया मिली ले बेटा हमने सब जगे देख लिया इसका कहें कुछ पता नहीं चला ये देखो अपना फोन में बूलकर गई है घर पर मैडम जी परोसियों की यहां भी देख लिया लेकिन तानिय मेंस आप कही नहीं दिख रही ऐसे कैसे किसी को बिना बताये चले गई वो जैसे तुम पाटी छोड़ के चले गए थे तुम ने वे चेंटो फेकी सब के सामने वो की इतनी बिस्दी कराई शायद नारा जोकिन इसलिए घर चोड़ के चले गई है ने ने कहां जा सकती है वो गई होगी किसी दोस्त के पात ला यह मुझे फोन दीके मैं कॉल कर दा हूं सब जेके फोन करके देख लिया वो किसी भी दोस्त के घर पर नहीं है किसी के आभी नहीं है कहा जा सकती है हासन क्या दो जरूरी चीदे बताने माला था तो बस विरेंदर जी के केस में हमें दो बैतफूर्ण सुराग मिले हैं अच्छा क्या पहला सुराग इस चाकू पर जोंगलियों के निशान है वो व इस सुनेरी आख वाली पेंटिंग पर जोंगलियों के निशान है उससे मैज करते है मतलब जिसने पेंटिंग बनाई फून उस ही नहीं किया से और दूसरा सर इस चाकू पर हमें कुछ केमिकल्स मिले जिनका इस्तमाल पुरानी पेंटिंग्स पुरानी बल्दिंस को रीस्टोर करने में किया जाता है उनको नया के सुनानी में किया जाता है पींटिंग रेष्टुरिशन चैमिकल्स जब कोई ऐसा आदमी, कोई ऐसा प्रोफेशनल तो पेंटिंग रेश्चुरिशन का काम जानता है पेंटिंग रेश्चुरिशन का काम करता है साब जी, पान सर, आप लोग यहाँ पर? रूदर के पापा का कुणी मिला? हाँ, वो तो पता चल जाएगा, फिलाल हम यहाँ आपकी पत्नी का पता लगाने आए मेरी पत्नी का? आप लोगों को किसने बुला यहाँ पर? साब जी, मैंने बुलाया इन लोगों को सानिया में सब के बहुत फिक्र हो और यह मुझे अरे, CID वाले हैं, इन्हें बहुत बड़े-बड़े काम करने होता है अब इतनी छोटी बात के लिए इन्हें यहाँ क्यों गुलाया तुमने? एक मिन, एक मिन, आपकी पत्नी गायब है और यह बात आपको छोटी लग रही है ने नी सर, मेरे कहने का मतलब वो नहीं था मेरी पत्नी यहीं गई होगी दो रिष्टेदारों के बास लौट आएगी साब जी, हम लोगों ने तो सब को पूछ लिया, किसी को भी मालूम दिये साब जी, फोन भी यही भूल कर गई है मिन साब दिखाई जर जी अली जी आखरी बार किसको फोन किया तर तानिया जी ने आखरी बार मैंने बात की थी तानिया से ये पार्टी शुरू होने के पहले पार्टी के दौरान पे फोन आया ने सर ऐसे पार्टी के बीच में से कोई कैसे गायब हो सकता है एक काम करो, जड़ा अंदर चेक कर लो कोई सुराग मिल जया है क्या मात है मिस्टर भीबान, ऐसा कॉनसा ज़रूरी पोन कॉल है जो आप थोड़ा रूप नहीं सकते सॉरी सर, सर, एक्स्क्यूज मी, ज़रूरी कॉल है, एक मिलिटा हालो हाँ, ओके, जी जी, ठीक है, ओके. क्या बात आपके चेरे पे काफी खुशी दिख रही है, लगता है तानिया जी के बारे में पता चल गया नहीं सर, तानिया के बारे में नहीं पता चला, यह मेरे काम से संबंधित फोन था इसलिए कमाले से, आज के जमाने में लोग बड़े workaholic हो गए हैं, बीबी गाइब है, फिर भी ज्यान काम पी है वो तो देख रहा है वो तो देख रहा है एक में आप लो पर आप यह मेरे मम्मी पपा है और मैं इने अमरीका भेज रहा हूँ, मेरे कजन के पास अमरीका? अचानक? यह अचानक नहीं अब रूदर के पापा की के सुनके तो मेरा दिल दहल गया, सर और मैं अपने मम्मी पापा की सुरक्षा के साथ कोई रिस्क नहीं ले सेता क्यों? तुम्हारे भी दुश्मनी है क्या किसी के साथ? नहीं मेडम, बात दुश्मनी वाली नहीं है अब आप ही सोचिये ना, एक खुनी खुले आम इस देश के सड़कों पर कुंगा है अब कितनों की जान को खत्रा भी है तो आप समझ सकते ना, सर बेटा, बव का पता चलिए तो तुनत फॉन करना जी पपा, मैं तुरहंत आपको कॉल कर दोगा सर, फ्लाइट का टाइम हो रहा है, लेट हो रहा था ठीक है थेक है पपा, आप संभल के अपना क्याल तके जी सर, पूरा घर चान मा रहा है कोई सुराग नहीं मिला ठीक है करके अंदर नहीं मिला तो सुनेगी चें सुनेगी चें सर, ये तो वैसी सुनेहरी आँख है जैसी उस पेंटर में बनाई थी मिस्टर विवान, आप चें को पैजानते हैं? अच्छा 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 वैसे आपका कोई समान कहीं छूट जया तो क्या करते आप? सिंपल सी बात है सर, ऐसे वक्त पे हम सामने वाले को कॉल करके पूछ थे कि भई मेरी… तो कोई कॉल आया कूछने के लिए इसके बारे में? जी नहीं, अभी तक तो किसी ने फोन नहीं किया मुझे इस चें के बारे में शायद भूल गया होगा वाह, किसी की इतनी भारी चेंक हो गई है और उसे होश ही नहीं है मेडम, जैसे मुझे किसी का कॉल आएगा न मैं पहले आपको कॉल कर दूँगा अचा इस आख के बारे में कुछ जानते हैं दुद्रा के पाबा के खूनी ने भी ऐसे ही आखी पेंटिंग बनाई थी सर, जब मैं इस चेंग के बारे में नहीं जानता तो इस आख वाली डिजाइन के बारे में कैसे बता सकता हो ना सर आहा, अचा, अचा, ठीक है फिलाल तो हम दोग चलते हैं इसे आपकी वाइब के बारे में कुछ पता चलेगा आपको बता देंगे और आपको कुछ पता चले तो आप प्लीज हमें इंफाम करें जी हाँ सर अलो हाँ विवान बोलो हाँ रुद्रा यार तु ठीक तो है ना पैटा बिठा है मुसीबत मोल ले लिया वो तो है देख मुझे लग रहा है वो वापिस आ गया और वो सुहाना यार सुहाना कैसी आएओ वो तो ठीक हो गी ना एक एक मिनिद रुप मैं सुहाना को कést गो कांफरन की लेता रहे हाँ ऑई हुआ अड का अट श्यू घुपरろ बिवान हाँ सुहाना कैसी हो तू अटेक औह हो मैं तो घर पर हुआ ठीक हो सुहाना मुझे ऐसे लगता है कि वह वापिस आगया क्या? सुहाना, तुम्हे ऐसे कुछ भी लगे ना, तो प्लीज हमें इंपॉर्म कर देना हाँ सुहाना, कुछ भी होगा, कॉल कर देना मेडम, अपका केबल में हाँ, ठीके, ठीके थैंक्यू अचहा, हम में बतातियो और अपना केहलर ना ओके, ओके हाँ में अपना ध्यान रखना हाँ, तुम्हो भी अपना ध्यान रखना ौके सर्ष्य हर में तो कितने ही ऐसे एसे अर्टेस्ट और पिंटस होंगे जो रेस्टरयशन का काम कर रह होंगे सिरसर, मोजिर मार्टिस तक पुचेंगे कैसे? पेंडिंग कॉंपेटिशन का पुटेज देखते ना? श्रया? Mr. Aakash, आप जहां कहीं में हैं, फ्लीज स्टेज पे आजाएं Mr. Aakash Excuse me श्रया, एक मुनिट, एक मुनिट जड़ा पॉस करो सादी को देखो कि जो वुड पेना है, मासर पेना हुआ है उसके जैकेट पर कुछ है जूम करो जड़ा Sir, ये तो इनिशिल्स लग रहे हैं A G क्या हो सकता है A G कोई कंपनी, कोई इंस्टिट्यूट, और्गनाइजिशन कुछ तो है, शायर यादमी उसके लिए काम भी करता हूँ जड़ा देखो तुसे ही नेट पर लेखो A G इनिशिल्स की कोई कंपनी वगरा कुछ है क्या है Sir तब तक आप क्रिमिनल डाटाबेश चेक करते हैं देखते इस गोल्डन आय नाम के बारे में क्या पता चलता है चलो आपका अंदाज़ा रुकुल सही नेकला इस गोल्डन आय नाम के गैंग 2006 से 2010 के बीच में ऑपरेट करती थी, Sir यह लोगों उन ही खाय कैसे कैसे क्राइम्स की हैं इनों ने? Sir, यह गैंग कॉलेश के बच्चों को धेर सारी रकम देती थी और जब यह रकम बच्चे चुकाने ही पाते थे तो उनसे मंचाह काम करवाते थे लोग ट्रक की स्मगलिंग अगरे, Sir 2010 में गोल्डन आय गैंग का लीडर जैकी पकड़ा गया गैंग लीडर जैकी तारापुर जेल में है और जर्म फिर से शुरू हो गये गोल्डन आय गैंग के नाम से तो क्या कोई और गैंग चला रहा है? या फिर ये जैकी ये जेल की सलाखों के बीचे सी इसब करवा रहा है Sir? हाँ Sir, एजी इनिशिल्स वाली एक कंपनी गली है जो आर्ट रेस्टोरेशन का काम करती है आर्ट गैलेरिया नाम है? Yes, Sir अब दया जाएगा इस आर्ट गैलेरिया में और सब पता लगाकर आएगा और हम जाएंगे तारापुर जेल इस गोल्डन है गैंग के लीडर जैकी स्रीमिन ले Mr. Sunil ये देखें ये एजी इनिशिल्स ये आपके आर्ट गैलरी का है? जी हाँ, पर बात क्या है? बात बात सीरियस है आपके यह जितने स्टाफ मेंबर्स है उन सब को यह पे खटा केजिए जल्दी सब यह हैं, बोलिए गुड फिड़ी, शिता यह जितने लोग हैं, सब के उंगलियों के निशान लो जल्दी उंगलियों के निशान, लेकिसर हुआ क्या बता ही है नदीज एक खून हुआ है फाद और आपको शक है कि खून मेरे स्टाफ किसी आजमी ने किया है? हमेश शक नहीं, पूरा यकीन है जल्दी आप यहाथ रखिये आपके हाथ पर यह रंग लगाए सर में दोक्यात अची तरह से जोना जलो बड़ी इसके हाथ में लाल रंग नहीं खून लगावा थैंक्यू थैंक्यू आज तो मेरी किसमत ही जमा कही मैंने सुना था कि प्यासा कुएं के पास लाता है आज कुएं कुछल के प्यासे के पासा है कुएं क्या कामान पड़ा CID को जब ECP प्रतिमन खुद चल के मेरे पस आया है यह देखने के लिए कि जेल की सलाखों के पीछे इतने सानों से सडनी के बाद भी गोड़नाय गैंक का लीडर जैकी अब तक सुद्रा नहीं है अभी भी अंदर बैट कर बाहर जुर्म करवा रहा है कैसा सुद्रा एक बुड़े अगमी काकद और एक अवरत को अगवा मेरा उससे कुछ लियाने कर नहीं है यह देखो गोल्डन आय गैंग जहाँ जहाँ जुर्म करती है वो आपने सिगनेचर्स चोड़ती कभी पेंटिंग के रूप में तो कभी लॉकेट के रूप में मिनकारना मुझे इस बारे में कुछ महलू महीं है चल वैसे ही उन लोगोंने मुझे फिराण कर रखा है गोल्डन आय के बारे में पुछ पुछ के किन लोगोंने यह जैल के स्टाफ के लोग सर्फ अढ़ जील के ररजिस्टर से पता चला है कि आच सुपे जैकी को मिलने रूद्रा और विवान आय थे रूद्रा और विवान बताओ कोन कोन है तुमारे साथी हुई हुई मैं नहीं बताओंगा नहीं पहुँआ नहीं नटकाऊँगा मैं तुम्हें फांसी पर इन दो जुर्म के लिए लेकिन अगर अपनी सजा कम करवाना चाहते हो तो हमारी मदद करो सुनाय सेवे प्रदिमन ने सवान का पक्का है सही सुनाय ठीक है बताता हूँ साब इने जो भी किया अब डीटेल में बता क्या क्या तुने पैसों के लिए सुनाथा लोग गलते से केले के छिल्के पर से थिसल जाते गलते से लास्ता भटक याथ यहां तक की गलते से शादी भी कर लेते लेकिन गलते से खुन यह बात में पहली दफार सुन रहा हूं मैं भुगड़ने चाता था और जोटी सिम्याले लेकि और में गबड़ा गया और हट मड़ाट में उखूल कर दिया किस ने दियते पैसे तुम्हें एसब करने के लिए मालुमरी साब, मुझे मेरे घर के बाद एक पार से बिला पैसे, एक जिट्थी और सुने दिया के फोटो थी उसकी वह मुझे पेंटिंग मनाने थी और रुद्र के पिता को गड्लाप करना था कहा है वो जिट्थी और वो फोटो वो तो, वो तो मेने उसी लुक जिला दी थी बहुत बुरी तरह फज गया है तु बेटा फासी तो तुझे होगी पर अगर वो सुपारी देने वाला पकड़ा नहीं गया ना तो फासी के पहले हम तेरे साथ क्या-क्या करेंगे तु सोच भी नहीं सकता सच केरो साथ, तु समय किजी के नाम नहीं लिखा था तो कुछ और लिखा होगा, जा बढ़ा था तुमने हाँ साथ, वो पारसल सतारा से आया था सतारा, साथ बोल रहा है हमें गुम्रा करने की कोशिश कर रहा था साथ बोला साथ, छूट भूलके मुझे मिलेगा क्या सतारा है तुचा था, जैकी को मिलके टेंशन काम होगा पर यह टेंशन तो और भी बढ़ गई या और अगर जैकी नहीं जो कहा है वो सच निकला को? हम लोग तो गए काम से अब देखतेगी कौन जीता है, मम्मी जीती है, कुनाल जीता है, हाँ एक सिनेट तुम? हाँ मैड़म, केबल के पैसे लेने आए था कितने हुए? वो अपको कल बिल दिया था ना, उस पे लिखा हुआ है अच्छा, डुको, मिलेके आती हुए कुनाल, क्या अच्छा, क्या अच्छा, कुनाल, कुनाल, कुनाल कहा हुँ तुम? अच्छा, को अच्छा, क्या अच्छा, क्या भी दो, कुनाल शुचा, मिलेके आती हुए जो नहीं है अबिर सर उसका शायद ये फोन नमर गलत है फोन लगी नहीं रहा है ये उसका घर का पता है ना ये सर गर पेजा कर देखो अगर घर में कोई है तो लेक राओ नहीं याँ पर अबिर आयए आपिर के मातापयता नमस्ते हाई आय को अमने सुना, आप हमारे बेटे अवीर को ढूंड रहे हैं। जी हाँ, कुछ पता है आपको अवीर कहाँ पर है। पाच साल हो गये हैं, हमारे बेटे अवीर को गाइब हो गये हैं। लेकिन आज चिता को उसका कुछ पता नहीं चला है। बता नहीं, हमारी चिता को आग कौन देगा ने ने प्लीज देखिया, ऐसे मत कही है कुछ नहीं हो आओगा अभीर को हम पूरी कोशिक करेंगे उसे दूढ़ने की चिंता मत कीजे अच्छे ये बताए के आप लोगों का बेटा अभीर गलत लोगों के साथ चुड़ा हुआ था गोल्डन आई गैंग के साथ इसके बार में आप लोग कुछ जानती है और वो तो उच सारा गलत रास्ता चोड़के एक नई जिन्दगी के शिरुआत करना चाहता था अनुश्का के साथ अनुश्का के साथ? यह अनुश्का को बें? वो जिसे वो साथी कना चाहता था सार और कुछ दिनों के लिए वो दोनों सतारा भी गए थे सार ताके जोर्म से दूर एक नई शिरुआत कर सके लेकिन कुछ दिनों के बास सतारा से ख़बर आई कि वो दोनों वहां से नहां पता है इस अनुश्का का कोई फोन नंबर या पता है आपके पास? जी एड्रस बंच, एड्रस लेलू सर अधया रुद्रा और विवान ने कॉन्फरेंस कॉल किया था सुहाना को एक मुए टेक मुए रहा यह सुहाना गोल्डन आय गैंग वाली मेंबर है ना काम करो पूनी जाओ और इस सुहाना से मिलो सर सुहाना के फोन लिस्ट के मुताबिक उसने सबसे जादा कॉल रुद्र और विवान को किये हैं यह क्या? तरवाजा खुला है? सुहाना? सुहाना? सुहाना ज़्या देखो अंदर, ख्लाशीला सुहाना सुहाना सर क्या वाँ? तानिया, विवान की पत्नी अज़ा उन्हाट नॉ ज़्या गला चेर दिया इसका सर तानिया अगवा हुई मुंबई में और इसकी लाश यहां पूने में पड़ी मतलब सर, सुहाना ने किड्नाप किया ऐसे नहीं फ्रेडी सुहाना सुहाना ने किड्नाप किया ऐसे वरना वो लाश यहां गर पे छोड़के नहीं जाती कोई उसे फजाने के कोशिश कर रहा है आशे क्या सुहाना का मोबाइल फोन इसवक्स आतारा में सर, सुहाना के मोबाइल का लोकेशन यहीं पे दिखा रहा है अब हमारे पास दुसरा कोई चारा भी तो नहीं है हमें एक कदब उठाना ही पड़ेगा यह काम हमें उसी दिन कर देना चाहिए था जिस दिन अबीर और अनुष्का को बुलाया था यही वो जगह ना जहां पर वो दोना चलके आये थे अब इम्मत करो इम्मत करो और यह ट्रिगर रवाग हमारा साथ शाय दिया इतरता यह दूसरे को भारने भी तुले क्या कर दो अपने हाथों से टिकर कोई नहीं दबाएगा इन हाथों में हद्कडिया लगेंगी सब्सक्राइब ली सर हमारे परिवार वालों को बचा लीजी उनकी जान खत्रे में है अगर हमने एक दूसरे को नहीं मारा तो उनकी जान ले लेगा सर कौन करवा रहा यह तुम लोगो से हमें कुछ पता नहीं सर आमें कॉल यही सातारा से आई थी आपको जो सजा देनी है हमें दे दी जी लेकिन उसको पकड़ लेना बना वो हमारे परिवार वालों को मार डालेगा पहले शुरू से पूरी बात बताओ तुम लोग गोल्डन आई गैंग के मेंबस थे ना तो यह गैंग टूटा कैसे सब कुछ सही चल दा था सर लेकिन उसब दूर के लालच की वज़े से सब बरबाद हो गया को कटम कर दो पांट साल बाद फिर से वही हो रहा सर हमें अपने ग्रूप के सदस्यों को मारने के लिए कहा गया फर्क सिर्फ इतना है के यह ओडर्स चैकी नहीं कोई और दे रहा है कौन सर वो पता लगाने की वेकतर कीब है सर अनुषका यहां यह आप लोग दिखें हम लोग CID से हैं मैं इसे भी प्रद्यमन वैसे यह अनुषका है ना जी सर यही अनुषका है आप सर में की नर्स हूं इनकी देखबाल करते हैं यह तो खुच से कुछ कर भी नहीं पाती परसीम और कोई दिखना ही रहा है यह सर बत हम दो नहीं रहते है आप दोनों ही है तो फिर अनुषका की देखबाल का खर्चा अगएर और आपको काम पर किसने रखा फे तो वो तो मादूम नहीं मुझे इनकी देखबाल के लिए 926 रखा गया है और हरमाई ने दरवाजी पर एक निफापा मिलता है जिसमें अच्छी खासी रकम होती है अनुषका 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 विटा इदर देखो विटा देखा सर आपने ना कुछ सुनती है ना कुछ बोलती है बस एक जिंदा लाश की तरह बनी हुए है कुछ भी महसूस करने की शक्ती नहीं है दिखे एक रिक्वेस्ट है हमें केस के सिलसिले में यहां आ गए हम चाहते हैं कि आपके इस घर की तलाशी ले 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 जी जरूर सर थैंक यू बेरे मच सुचिन सर सर कमरे में यह डायरी मिली सर एस जेडी कॉलेज की लेकिन डायरी पूरी तरह से खाली है कुछ भी नहीं लिखावा एस जेडी कॉलेज सचिन बता यह अनुष्का है एस जेडी कॉलेज में पड़ती हो या फिर जिसने भी इसब किया है जिसकी वज़े से इस अब हो रहा है, उसका इस SJD College से कोई ना कोई संबन जरूर है, कोई ना कोई संबन जरूर है, इस SJD College से, SJD College. मचूर पेंटर रुद्र, जिनके पिता का मडर चागू घोप के कर दिया गया था, आखिरकार वो खोनी पगड़ा ही गया, उस खोनी का नाम है अनुष्का, जी हाँ, खोनी एक लड़की है, सताहा की रहने वाली मासूम सी दिखने वाली अनुष्का, कोई सोच भी नहीं सकता कि उसके मासूम सी दिल में ऐसे खतरनाख मनसोवे उमड रहे हैं, खिलाल अनुष्का, जील के लॉकप में नहीं, सिटी हॉस्पिटल के अमर्जेंसी बॉल्ड गया, वो उस्ताज के दुआर उनका दिल गहल गया, और उनको पैनिक अटेक पड़ गया, इसलिए कहते है कि ज आए, समीरा! मेरा हालचाल खुछ ले आई हो हॉस्पिटल वे, हाँ स्वीट! इतना बड़ा दोखा? इसे दोखा ने केते मेडम, इसे नहले पे देहला केते है अरे जेवंती, ये अनुष्का का हालचाल फूछने आए थी है, तुम्हें देखकर कुछ ज्यादा खुछ नहीं लगती, उदास होगी ये पिशारी इसकी उदासी मैं अभी दूर कर देता बताओ, क्यों किया तुने इसाथ? क्योंकि उनुष्का मेरी बहन है, और उन लोग ने जो कुछ भी उसके साथ किया, मुझे उस पर बद्ला लेना था और इतने भ्यानक हमले के बाद भी, उपर वाले में उसके जान बचा ली उसने मुझे पूरी बात बताई लेकिन दिन बद दिन उसकी हालत बगतर होती गई तब मैंने भी सोच लिया कि जैसे उन गोल्डन आई वालों ने तुमारी बैन के साथ बुरा किया, वैसे तुम उनके परिवार वालों के साथ बुरा करोगी हाँ इसलिए उन्हें उस गॉल्डन आई की सिंबल की याद दिलाती रही ताहकि उन्हें याद रहे कि ये उनके अतीत के पापो की कीमत चुका रहे हैं मालूम है टीवी पर अनुष्का की वो जूटी कवर हम नहीं डाली थी अब जानते देगे टीवी पर अनुष्का की न्यूज देखकर तुम भागी भागी चलिया होगी है कैसे नहीं आती बहुत प्यार जो करती हूं उससे इतना प्यार करती हूं अपनी बहन से की कानून हाथ में ले लिया हाँ माना के जो कुछ भी हुआ बहुत पुरा हुआ अगर कानून अपने हाथ में लेकर तुमने भी वही करती की है जो उन लोगों ने की सजा तो तुमें भी होगी करता हुआ